नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी apniekaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग अपने पुराने सीरीज जिसमें यूनिवर्सिटी के पूछे हुए क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, उसी के क्रम में जो है ये अगला वीडियो है। और ये आपका जो वीडियो है वो यूनिट फोर का प्रॉब्लम नंबर थर्टीन है। इससे पहले हम लोगों ने बहुत सारे प्रॉब्लम्स लगभग बारह फोर्थ यूनिट के और बाकी फर्स्ट और सेकंड और थर्ड यूनिट के भी बहुत सारे न्यूमेरिकल्स किए हैं, जिसको आप चाहें तो देख सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दूंगा, उसकी पूरी प्लेलिस्ट है, तो आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन में आते हैं। ये क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये थोड़ा अलग तरीके का है क्योंकि अभी तक हम लोगों ने जितने भी क्वेश्चन किए हैं वो सारे के सारे जो है या तो आ, हमारा शंट मोटर था या सीरीज मोटर था। लेकिन ये अगर आप इसको आप ध्यान से देखेंगे तो ये जो है हमारा शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर है। ध्यान देना ना, ये कंपाउंड जनरेटर का ये पहला एक तरह से क्वेश्चन जो है पूछा गया था, जो कि कब पूछा गया था पीछे के सालों में देखेंगे तो 2018-19 का पूछा हुआ है। तो इसको सबसे पहले जो भी ये डेटा दिया हुआ है वो तो हम लिखेंगे ही, पहले एक बार मैं डायग्राम बना देता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा आइडिया लगे कि हाँ कंपाउंड जनरेटर कैसा दिखता है, उसका डायग्राम क्या है। तो देखिए मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, तो ये आपका आर्मेचर हो गया। अब इसमें देखिए ध्यान से, तो शॉर्ट शंट लिखा है, यानी कि पहले आपका शंट वाइंडिंग जुड़ेगा और उसके बाद जो है आपकी सीरीज वाइंडिंग जुड़ेगी। और ये क्या है, हमारा जनरेटर ही है, तो ये हमारा लोड हो जाएगा। ये क्या होगा, हमारा लोड हो जाएगा। और इसके अक्रॉस का जो वोल्टेज होगा वो हमारा हो जाएगा V, यहाँ की जो करंट होगी वो हो जाएगा IL, यहाँ पर जो करंट होगी वो सीरीज वाइंडिंग है तो I S E हो जाएगा, रेजिस्टेंस हो जाएगा R S E, shunt winding का जो रेजिस्टेंस है वो आर एस एच, इसकी जो करंट होगी वो I S H हो जाएगा, आर्मेचर की जो करंट है जो बाहर निकलेगी वो हो जाएगा आई ए, और आर्मेचर का जो रेजिस्टेंस होगा वो होगा आर ए, और यहाँ पर जो generated emf होगा उसको बोलते हैं ई जी। तो ये जो है आपका शॉर्ट शंट का डायग्राम है। शॉर्ट शंट कंपाउंड है ना, शॉर्ट शंट कंपाउंड जनरेटर। तो कंपाउंड का मतलब जिसमें दोनों वाइंडिंग होते हैं, तो ये है, और दोनों में शॉर्ट शंट लिखा है यानी कि आर्मेचर से पहले जो है जो है वो शंट है, उसके बाद जो है आपका सीरीज। ऐसे लॉन्ग शंट होता तो ये आगे होता, पहले सीरीज कनेक्ट होता फिर शंट कनेक्ट होता। तो इस तरीके से जो है ये डायग्राम। अब हम लोग डेटा को लिखते हैं, तो देखिए क्या कह रहा है, जनरेटर सप्लाईज 200 एम्पियर, तो 200 एम्पियर सप्लाई कर रहा है कितने पे, 100 वोल्ट पे, यानी कि जो लोड करंट दी गई है ना आईएल की वैल्यू वो कितनी है, 200 एम्पियर है, और जो वोल्टेज है V वो कितना है आपका 100 वोल्ट है। अब आगे कह रहे हैं the resistances of the armature, यानी कि आर्मेचर रेजिस्टेंस आपको कितना दिया हुआ है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ R A is equal to कितना है 0.04 ओम, 0.04 ओम। फिर आपका अगला क्या है, सीरीज फील्ड यानी कि आर एस ई की वैल्यू दी गई है, वो कितनी है 0.03। और उसके बाद क्या रहा है शंट फील्ड, तो यह है कितना 60 एम्पियर, तो R S H is equal to 60 ohm. तो ये तीनों दिया हुआ है। कैसे पता चलेगा कि कौन सा क्या है, देखिए लिखा है the resistance of the armature series field and shunt field is respectively. तो जो पहले दिया है वो पहले बताया गया, यानी कि पहले आर्मेचर है, फिर उसके बाद सीरीज है तो फिर सीरीज, और शंट है तो शंट। फिर आपसे कहा गया है कि generated emf, यानी कि आप किसकी वैल्यू निकालो, ईजी की वैल्यू क्या होगी, यही calculate करना है। तो ईजी का फॉर्मूला क्या होता है, इस डायग्राम में अगर हम देखें तो ईजी का जो फॉर्मूला होता है हम लिख सकते हैं उसको कि EG is equal to V plus I A into R A plus I S E into R S E, ये फॉर्मूला होता है। अब ये फॉर्मूला कहाँ से आया है, तो आप चाहें तो यहाँ से केवीएल लगा के देख सकते हैं। अगर आप फर्स्ट लूप में इसमें केवीएल लगाएंगे तो आपको मिलेगा E G minus I A into R A minus I S H into R S H बराबर जीरो। ये इस लूप में, इस लूप में लगाओगे तो आएगा I S H into R S H minus I S E into R S E minus V बराबर जीरो। अब यहाँ पे क्या करेंगे, I S H into R S H की वैल्यू calculate करेंगे तो अब देखिए क्या मिलेगा, I S H into R S H हम किससे निकाल रहे हैं, इस इक्वेशन से ही निकाल रहे हैं, तो यहाँ पे मिलेगा V plus I S E into R S E. अब ये जो वैल्यू है वो ऊपर वाले इक्वेशन में रख देंगे, तो जैसे ही रखेंगे तो हमको ये एक्सप्रेशन जो है वो मिल जाएगा। तो ये वैल्यू है। अब आप देखिए कि क्या क्या चीज़ें दी गई हैं, तो आप देखो तो V दिया हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, आर ए भी दिया है, आर एस सी भी दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी कि अब आपको निकालना क्या क्या है, आपको निकालना आई ए और I S C. तो अब उसको देखने के लिए हम देखें तो और क्या क्या चीज़ें हमको पता है। I S C जैसे देखिए तो यहाँ पर अगर करंट की इक्वेशन लिखी जाएगी ना, तो I S C ही आगे जाके क्या हो गया है, I L हो गया है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं since I S E is equal to I L, और I L की वैल्यू देखिए क्वेश्चन में दे रखी है, वो कितनी है आपकी 200 एम्पियर है, तो कोई दिक्कत ही नहीं है। I S C की वैल्यू पता चल गई। अब बच जाता है सिर्फ क्या है, आई ए। तो इस डायग्राम को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर इस पॉइंट पर मैं यहाँ पे थोड़ा सा अलग कर लेता हूँ।
ये जो पॉइंट है, ये आपका जो नोड है, इस पर अगर आप केसीएल अप्लाई करेंगे तो केसीएल क्या कहता है, इनकमिंग करंट बराबर आउटगोइंग करंट। तो आप क्या लिखेंगे, देखिए क्या इक्वेशन बनेगी, लिखेंगे since I A is equal to I S H plus I S E, यानी कि आपको क्या मिल जाएगा, कितनी करंट इधर जा रही है और कितनी करंट जो है I S C की तरफ जा रही है, यही आपकी जो है वो टोटल जो है वैल्यू है। अब आपको क्या चाहिए, आई ए की वैल्यू calculate करनी पड़ेगी। तो आई ए की वैल्यू आप कैसे calculate कर सकते हैं, यही आपको मेनली जो है वो अब सोचना है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो यहाँ देखिए I S C तो दिया है, कोई टेंशन लेना ही नहीं है, बच जाता है सिर्फ और सिर्फ क्या, I S H. तो I S H कैसे निकालेंगे, तो देखिए उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको I S H चाहिए तो यहाँ रेजिस्टेंस तो दिया हुआ है, आर एस एच दिया है, सिर्फ आपको यहाँ से और यहाँ के बीच का वोल्टेज चाहिए होगा ना, इस जो शंट वाइंडिंग है उसके अक्रॉस का वोल्टेज। तो आप यहाँ पर देखिए तो यहाँ पे शंट वाइंडिंग के अक्रॉस का वोल्टेज आपने calculate किया है, वो कितना है, V plus I S C into R S E. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं V plus I S E into R S E divided by R S H ना, voltage across the shunt resistance, ये जो आपका शंट वाइंडिंग है उसका, तो ये वोल्टेज हो गया, डिवाइडेड बाई रेजिस्टेंस कर देंगे तो वही क्या हो जाएगा, I S H हो जाएगा प्लस I S E. अब आप देखिए तो I think सारी चीज़ें आपको पहले से ही पता हैं। V की वैल्यू क्वेश्चन में दी हुई है हंड्रेड, तो आप यहाँ पे लिख देंगे हंड्रेड प्लस I S C कितना दिया हुआ है, दो सौ एम्पियर है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे two hundred into R S E, R S E की वैल्यू कितनी दी है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री, तो zero point zero three divided by R S H, R S H की वैल्यू कितनी दी है, सिक्सटी दी है, तो आप यहाँ पे लिखेंगे sixty plus I S E, I S E already आपका दिया ही हुआ है दो सौ, तो ये हो गया आपका आई ए की वैल्यू। अब सॉल्व करेंगे आप इसको तो आई ए की वैल्यू आपको मिलेगी, तो इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा यहाँ पे दस, और ये दो सौ तो पहले से ही है, तो दो सौ दस एम्पियर, यानी कि जो आई ए की वैल्यू हमको मिल रही है वो कितनी हो गई आपकी टू हंड्रेड टेन एम्पियर। तो ये इस तरीके से आई ए निकल आया। अब हमें पता है कि ई जी की जो वैल्यू होती है वो ये होती है, तो हम यहाँ से फिर से इस पोजीशन पे लिख लेते हैं ई जी की वैल्यू क्या है आपका, मैं यहाँ अलग कर लेता हूँ, E G is equal to V plus I A into R A plus I S C into R S E. तो देखिए अब वैल्यूज पुट करिए, तो V की वैल्यू जो है वो क्वेश्चन में ऑलरेडी दी हुई है हंड्रेड, तो हंड्रेड प्लस आई ए की वैल्यू आपने निकाली है वो कितनी है two one zero into R A की वैल्यू, तो देखिए क्वेश्चन में जीरो पॉइंट जीरो फोर दी हुई है, तो आप यहाँ पर रखेंगे zero point zero four plus I S C into R S C, तो I S C भी कितना है दो सौ है, दो सौ इंटू आर एस सी की वैल्यू आप देखिए तो जीरो पॉइंट थ्री आपका दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर रखेंगे जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ये रख दिया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको वैल्यू मिल जाएगी E G is equal to one one four point four volt, यानी कि एक सौ चौदह वोल्ट। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आप देख रहे हैं थोड़ा सा ये अलग टाइप का क्वेश्चन है, क्योंकि ये पहला नंबर ये कि ये कंपाउंड जनरेटर का क्वेश्चन है, तो आपको थोड़ा ध्यान भी देना पड़ेगा कि कौन सी चीज़ दी है और कौन सी चीज़ आपसे पूछी गई है। तो ये भी ऐसा नहीं है कि बहुत कठिन है, अगर आप डायग्राम बनाना जानते हैं, अगर डायग्राम याद है तो फॉर्मूले एग्जैक्टली याद रखने की ज़रूरत नहीं है, आप बड़े आराम से जो है वो कर सकते हो। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।